पावर स्टार पवन सिंह का गाना पुदीना नंबर वन ट्रेंडिंग पे क्या आया, ग्लोबली उनका गाना हरी हरी ओढ़नी क्या ग्लोबल के म्यूजिक चार्ट पर नंबर वन पोजीशन पर क्या आया। विरोधी खेमे में मानो एक साथ ही भूकंप, बाढ़ और भूचाल आ चुका है। यानी टोटल मार के अगर आपको कहें तो तबाही आ चुकी है। अब हम आपको बताते हैं कि किस तरह के षड्यंत्र रचे जा रहे हैं पावर स्टार पवन सिंह के इमेज को खराब करने के लिए। तो चलिए स्टार्ट करते हैं वीडियो को और आपको बताते हैं कि पहला षड्यंत्र तो खुद विरोधी खेमे की तरफ से रचा गया। बारी बारी से खेसारी लाल यादव के बाद बारी बारी से अखिलेश कश्यप, विवेक सिंह जैसे कई लोग लाइव आते हैं और बहुत कुछ कहते हैं। अखिलेश कश्यप तो यहाँ तक कह जाते हैं कि पावर स्टार पवन सिंह का नाम भले से ना ले, लेकिन अखिलेश कश्यप यहाँ तक कह जाते हैं कि किस तरह से भैया को ट्रैप किया गया कॉन्ट्रैक्ट में, जहाँ भैया कई गाने महीने के निकालते थे, अब लोग धड़ल्ले से अपना गाना निकाल रहे हैं, भैया के गाने बज ही नहीं पा रहे। तो ये तो अखिलेश कश्यप का कहना था। विवेक सिंह भी कुछ इसी भाषा में बात करते नजर आए। लेकिन ये तो रहा भाई विरोधी खेमे का मसला। अब जब इससे भी दाल नहीं गली लाइव आके, तो अब एक नया षड्यंत्र रचा गया पावर स्टार पवन सिंह के खिलाफ, जिसका भांडाफोड़ भी बहुत जल्द हो गया। जी हाँ, कुछ पुरानी call recording power star Pawan Singh की निकाली गई और ये बताया गया कि देखिए किस तरह से पावर स्टार पवन सिंह खेसारी की बेटी के ऊपर अश्लील गाना गाने वाले पंकज सिंह से बात कर रहे हैं। यानी कि ये सब कुछ किया धरा, यानी पंकज सिंह किसी के इशारे पर नाच रहे हैं तो वो पवन सिंह के। भाई इसकी भी पोल बहुत जल्द खुल गई। पता चला कि कॉल रिकॉर्डिंग काफ़ी पुरानी है और उसमें किसी भी ऐसे शख्स से बात नहीं कर रहे हैं पवन सिंह जिसका नाम पंकज सिंह हो, जो कि खेसारी की बेटी के ऊपर गाना गाया हो। यानी कि बारी बारी से परतें ऐसी खुल रही थी जिसके बाद सभी ने दांतों तले उंगली दबा ली कि किसी को भी बदनाम करने के लिए क्या कोई इस हद तक गिर जाता है। यहाँ खेसारी रो कर लाइव आ रहे हैं कि लोग मुझे गिरा रहे हैं, लेकिन आप इस बात को जान लीजिए, खेसारी इसलिए रो कर लाइव आ रहे हैं क्योंकि power star Pawan Singh trending के नंबर वन पोजीशन पर बैठे हैं और इसके अलावा खेसारी को कुछ भी बुरा नहीं लगा है। वैसे खैर, हम अपने इस वीडियो को यहीं विराम देते हैं। अगर वीडियो अच्छा लगा है लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए।